Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं बताने वाली हूँ कि IQ क्या होता है, यानी बुद्धि लब्धि। दोस्तों, IQ का फुल फॉर्म होता है इंटेलिजेंस क्वेटेंट। दोस्तों, IQ वह होता है जो हमारे सोचने, समझने, विचार करने, किसी कार्य को जल्दी समझने, उसको करने, यानी प्रेजेंट ऑफ माइंड, जितना कितना आप सोच पाते हैं किसी चीज़ को, कितना जल्दी ऑब्जर्व कर पाते हैं, ये हमारे IQ level पर निर्भर करता है। कोई बच्चा किसी चीज़ को जल्दी समझ जाता है और उसे बहुत जल्दी ही खत्म कर देता है, और कोई बच्चा उसी चीज़ को बहुत देर से समझ पाता है और उस कार्य को करने में उसको ज़्यादा टाइम लगता है। तो उसके IQ level पर निर्भर करता है कि वह कितना समझता है, कितना उसका दिमाग है। बट दोस्तों, हमारे IQ level को अनुभव, प्रशिक्षण के द्वारा बढ़ाया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि आपका IQ level कम है तो आप उसी लेवल पर रह सकते हैं। आप अपने अनुभव, अभ्यास द्वारा IQ level को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि कहा गया है कि practice makes a man perfect, यानी अभ्यास ही मनुष्य को पूर्ण बनाता है। तो अभ्यास से आप अपने IQ level को भी बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, जानते हैं इसके बारे में और कुछ इंटरेस्टिंग चीजें, जैसे कि IQ का सर्वप्रथम उपयोग जर्मन वैज्ञानिक विलियम स्टर्न ने किया था। फिर बाद में टर्मन और स्टैनफोर्ड ने मिलकर के बीनट और सीमन टेस्ट का प्रयोग कर बुद्धि लब्धि का परीक्षण बनाया। बुद्धि लब्धि यानी IQ का परीक्षण बनाया, इंटेलिजेंस क्वेटेंट का। और इस आधार पर बुद्धि लब्धि को मापने के लिए सूत्र तैयार किया। दोस्तों, बीनट और सीमन जो थे वो इंटेलिजेंस टेस्ट यानी बुद्धि परीक्षण को सबसे पहले किसने किया था? तो 1905 में अल्बर्ट बिनट ने मनोविज्ञान में सबसे पहला बुद्धि परीक्षण बनाया था। और उसके सूत्र कौन तैयार किया था? IQ test किसने किया था? IQ किसने बताया था क्या है? ये टर्मेन और स्टैनफोर्ड ने। सबसे पहले किसने बताया था दोस्तों? तो इसी सिर्फ स्टैनफोर्ड का नाम आता है कि IQ पर, IQ के बारे में किसने बताया? तो स्टैनफोर्ड ने बताया, ठीक है, विलियम स्टर्न ने, ठीक है। तो दोस्तों, इसी आधार पर टर्मन और स्टैनफोर्ड ने बुद्धि लब्धि को मापने के लिए सूत्र तैयार किया।
तो बुद्धि लब्धि को मापने का सूत्र क्या होता है दोस्तों? IQ यानी इंटेलिजेंस क्वोटेंट यानी बुद्धि लब्धि बराबर mental age upon chronological age गुणे सौ। Mental age upon chronological age गुणे सौ। मेंटल एज यानी मानसिक आयु अपान क्रोनोलॉजिकल एज यानी वास्तविक आयु, कालक्रम आयु। कालक्रम आयु का मतलब होता है कि जन्म से लेकर आज तक आपका कितना आयु हुआ है। मेंटल एज का मतलब होता है कि आप अपने जितना आपका एज हो रहा है उससे कम एज वाले, जैसा आपका बुद्धि है कि आप उससे जितना एज हो रहा है उससे ज़्यादा एज वाले जैसा आप कार्य कर लेते हैं। तो दोस्तों इसके बारे में समझते हैं कि कैसे बुद्धि लब्धि निकाला जाता है। तो एग्जाम्पल नंबर वन है, जैसे कि एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझते हैं कि एक बच्चे की वास्तविक आयु मान लीजिए या कालक्रमिक आयु छह वर्ष है और वह आठ वर्ष की बुद्धि परीक्षा पर सफल हो जाता है, यानी छह वर्ष का बालक है, आठ वर्ष जैसा काम कर रहा है, उसका बुद्धि काम कर रहा है, तो उससे कि वास्तविक या कालक्रमिक आयु छह वर्ष हुआ और मानसिक आयु आठ वर्ष हुआ। तो सूत्र होता है मानसिक आयु अपान कालक्रमिक आयु यानी वास्तविक आयु। तो मानसिक आयु हुआ आपका आठ वर्ष और वास्तविक आयु हुआ छह वर्ष, तो आठ अपान छह गुणे सौ, ठीक है, मानसिक आयु अपान कालक्रमिक आयु गुणे सौ। तो इसका हम निकालेंगे तो आएगा एक सौ तैतीस दशमलव तीन। तो ये आपका प्रखर बुद्धि का बालक माना जाएगा। कौन सा बालक माना जाएगा? प्रखर बुद्धि, क्योंकि उसकी आयु तो छह वर्ष ही है लेकिन अपने से ज्यादा क्षमता से वो कार्य कर ले रहा है। आयु छह वर्ष ही है लेकिन आठ वर्ष के बालक जैसा उसका बुद्धि कार्य कर रहा है। तो एक सौ तैंतीस इसका आ रहा है। तो एक कैसा प्रकार का IQ है दोस्तों? यह प्रखर बुद्धि का, जैसा कि 120 से 140 वालों का प्रखर बुद्धि में रखा गया है और 140 से ऊपर है तो वो प्रतिभाशाली होता है। दूसरा एग्जाम्पल है दोस्तों कि मान लीजिए छह वर्ष का बालक चार वर्ष की बुद्धि परीक्षा में सफल होता है, अपने से कम बच्चे वाले, छह वर्ष का आयु है और चार अपने से भी छोटे बच्चे जैसा उसका बुद्धि है, तो इसकी मानसिक आयु हुआ चार वर्ष और कालक्रमिक यानी वास्तविक आयु छह वर्ष हुआ। तो इसका निकालेंगे तो क्या होगा? निकालने पर इसका आएगा छियासठ दशमलव छह IQ आएगा, यानी कि ये मूढ़ बुद्धि बालक है। छियासठ दशमलव छह में क्या आ जाएगा? पचास से सत्तर जिसका IQ होता है वो मूढ़ बुद्धि में आता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों कि बच्चे का छह वर्ष का बच्चा है और छह वर्ष की बुद्धि परीक्षा में सफल होता है तो उसकी IQ क्या होगी?
तो छः अपन छः गुणे सौ यानी इसकी IQ सौ होगी, यानी यह सामान्य बुद्धि का बालक होगा। जिसकी IQ 90 से 110 के बीच में आता है वो सामान्य बुद्धि का होता है। तो दोस्तों इस प्रकार IQ हम ज्ञात करते हैं, जैसा कि आप जान गए होंगे। तो दोस्तों टर्मेन और स्टैनफोर्ड ने IQ level को एक चार्ट द्वारा निर्धारित किया है कि इतना से इतना IQ वाले इस बुद्धि के होंगे। तो हम चार्ट द्वारा समझते हैं IQ स्कोर शीट से। एक तरफ बुद्धि लब्धि है, एक तरफ एक तरफ IQ, IQ यानी बुद्धि लब्धि है, एक तरफ व्यक्तियों की श्रेणी है। जैसा कि दोस्तों 140 तथा इससे ऊपर जो होगा IQ वो प्रतिभाशाली में, जीनियस में गिनती आएगा, जैसा कि वैज्ञानिकों का होता है, जैसे कि आइंस्टीन का 160 से ऊपर है एंड बहुत सारे वैज्ञानिकों का होता है, वो प्रतिभाशाली में आते हैं। एंड 120 से 140 के बीच में जिसका IQ है वो प्रखर बुद्धि में आता है। एंड 110 से 120 के बीच जिसका IQ है वो तीव्र बुद्धि में आता है। एंड 90 से 110 के बीच में जिसका IQ है वो सामान्य बुद्धि एवरेज में आता है। एंड 80 से 90 के बीच में जिसका IQ है वो बुद्धि दौर्बल्य में आता है। एंड 70 से 80 के बीच में जिसका IQ है वो बुद्धू यानी डल में आता है। एंड 50 से 70 के बीच में मूढ़ बालक बोला जाता है। एंड 25 से 50 के बीच में जिसका होगा वो हीन समझा जाता है। एंड 0 से 25 जड़, मतलब किसका कोई, कोई ये नहीं है, एकदम जड़ है। तो इस प्रकार बुद्धि लब्धि के बारे में हमने जाना।
आई होप कि दोस्तों आपको बुद्धि लब्धि के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। एंड दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, आपके लिए मैं रोजाना वीडियो ला सकूं। एंड दोस्तों जितने भी टॉपिक्स बचे हुए हैं थियोरेटिकल में सब मैं पूरा करूंगी। एंड एमसीक्यू क्वेश्चंस डेली बेसिस पे आ रहे हैं, आप उसको देखना मत भूलिएगा। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।